नमस्कार, आप देख रहे हैं UP Maange Uttar. मैं हूं आपके साथ प्रिया सिंह। क्या उत्तर प्रदेश का माहौल बिगाड़ने की साजिश रची जा रही है? क्या अमन चैन के दुश्मन कोई षड्यंत्र रच रहे हैं? क्या सनातन धर्म को टारगेट किया जा रहा है? ये सवाल इसलिए क्योंकि bulandshahr में बीती रात असामाजिक तत्वों ने एक दो तीन नहीं बल्कि चार मंदिरों पर धावा बोला है और गुलावठी के बराल गांव में असामाजिक तत्वों ने शनि मंदिर, शिव मंदिर और देवी मंदिर के करीब एक दर्जन से ज्यादा मूर्तियों को खंडित करने का काम किया है। इस घटना के बाद से ग्रामीण और हिंदूवादी संगठनों में आक्रोश है। उधर पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया। सी सी टी वी फुटेज खंगाल करके पुलिस आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है। लेकिन इस घटना से सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या bulandshahr की घटना किसी की शरारत है या फिर सोची समझी साजिश? आखिर मंदिरों पर हमले के पीछे किसका हाथ है? खास पैनल के साथ हम इस पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं कि आखिरकार बीती रात bulandshahr में हुआ क्या।
bulandshahr में चार मंदिरों में तोड़फोड़। bulandshahr में बवाल, किसकी साजिश?
सबसे निवेदन करूंगा कि आप सब लोग।
उत्तर प्रदेश के bulandshahr में सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने की घटना सामने आई। कुछ अज्ञात असामाजिक तत्वों ने चार हिंदू मंदिरों में तोड़फोड़ की, जिसके बाद से पूरे इलाके में तनावपूर्ण माहौल बना हुआ है। मूर्ति तोड़े जाने की वजह से नाराज ग्रामीणों और हिंदूवादी संगठन के कार्यकर्ताओं ने हंगामा किया और दोषियों पर सख्त कार्रवाई करने की मांग। वारदात की जानकारी मिलते ही पुलिस और प्रशासन मौके पर पहुंचा। पुलिस की टीम ने गांव वालों से बात कर घटना से जुड़ी जानकारी जुटाई। वहीं इस पूरे मामले में एस पी सिटी का कहना है कि गांव के लोग पूरी तरह से सहयोग कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जल्द पूरे मामले का खुलासा कर लिया जाएगा।
ये कराल गांव में कुछ मंदिरों में कुछ मूर्तियों को खंडित किया गया है। इसमें हमारी पूरी टीम आई हुई है, थाने की टीम है, फील्ड यूनिट भी हमारी आई हुई है, एस ओ जी की टीम आई हुई है और हम सारे लोग यहाँ पर मौजूद हैं। गाँव वाले पूरी तरह से सहयोग कर रहे हैं। इनके सहयोग से जल्दी ही हम लोग जो भी इसमें इस कृत्य को किया है उसको पकड़ेंगे और उसके खिलाफ कठोर से कठोर कार्रवाई कराएंगे।
वहीं इस घटना के बाद से पुलिस प्रशासन लगातार गांव में लगे सी सी टी वी फुटेज खंगाल रहा है, जिससे दोषियों का सुराग मिल सके।
इसकी जांच हर एंगल से की जा रही है। तकनीकी रूप से क्या क्या हमें एविडेंस मिल सकते हैं जिससे कि ऐसे लोगों ने जिसने ये किया है उस तक हम लोग पहुंच सकें, उस उस एंगल पर हमने काम शुरू कर दिया है। एफ एस एल की टीम है वो अपना अपना साइंटिफिक एविडेंस जो है वो कलेक्ट कर रही है।
उधर bulandshahr के डी एम चंद्रप्रकाश ने मंदिर में तोड़फोड़ की घटना पर कहा कि प्रशासन सबसे पहले खंडित हुई मूर्तियों की जगह नई मूर्तियां स्थापित करने का काम कर रहा है। वहीं उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि वो दोषियों पर एन एस ए लगाने से भी नहीं चूकेंगे।
ये लोग जो मूर्तियां खंडित हुई हैं उनको पहले हम चेंज करवा रहे हैं, मूर्ति स्थापना करवा रहे हैं और कोई भी दोषी बख्शा नहीं जाएगा, पकड़े पकड़े जाएंगे, सख्त से सख्त कार्रवाई होगी और <clears throat> मैं एन एस ए लगाने में भी चूकूंगा नहीं। तो इसलिए मेरा आपसे निवेदन है कि इसको सनसनीखेज ना बनाया जाए। एक घटना घटी है और <clears throat> उसको हम लोग अनावरण भी करेंगे और जो दोषी हैं पकड़े भी जाएंगे।
मंदिर में तोड़फोड़ की जानकारी मिलते ही फॉरेंसिक विभाग की टीम और पुलिस अधिकारियों ने घटनास्थल का निरीक्षण किया है। पुलिस और प्रशासन की पूरी कोशिश है कि गांव में तनाव का माहौल न बने।
कि ये चोरी के उद्देश्य से तो की नहीं गई है, ठीक है ये, लेकिन जो इसका मुझे लग रहा है कि मुझे उसका मेन मोटिव है इसे का करने का, इसको हिंदुओं की आस्था को आहत करना।
ये ग्रामीणों की आवाज है, वो चाहते हैं कि इस पूरे मामले में पुलिस प्रशासन जांच करे और जो आरोपी हैं, जिसने भी मंदिर में तोड़फोड़ की है या फिर इस तरह की घटना को अंजाम देने की कोशिश की है, उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। और यही वजह है कि प्रशासन भारी संख्या में यहाँ पर मौजूद है ताकि शांति और सौहार्द बना रहे। राजू राज, जी मीडिया, bulandshahr.
देखिए, ये पहली बार नहीं है जब उत्तर प्रदेश में मंदिरों को निशाना बनाया गया हो। पहले भी अमन चैन के दुश्मनों ने माहौल खराब करने के लिए मंदिरों पर हमला किया। कब कब ऐसे मामले सामने आए आपको वो भी बता देते हैं। दरअसल उनतीस अगस्त दो हज़ार बाईस अलीगढ़ में मंदिर पर हमला हुआ। प्राचीन शिव मंदिर था जहां छोटी बड़ी कुल तीस मूर्तियां खंडित कर दी जाती हैं। तीन अप्रैल दो हज़ार बाईस को गोरखपुर में गोरखनाथ मंदिर पर हमला होता है। वहीं दस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को गाजियाबाद में डासना मंदिर पर सो रहे साधु पर जानलेवा हमला होता है। वहीं जून दो हज़ार इक्कीस सहारनपुर में भी यही होता है। अज्ञात लोगों ने मंदिर के बाहर स्थापित शिवलिंग को हटा दिया। दस नवंबर दो हज़ार बीस को बिजनौर से यह खबर आती है, मंदिर में तोड़फोड़, मूर्ति खंडित करने का प्रयास किया जाता है। और फिर पांच जून दो हज़ार उन्नीस पीलीभीत, यहां पर रोहनिया गांव में तनाव, धर्मस्थल में तोड़फोड़ होता है। तो ये तो ताजा कुछ एक मामले हैं जो बीते दो तीन साल में सामने आए हैं, वो हमने आपके सामने रख दिया है। तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं। सबसे पहला सवाल क्या है वो भी जान लीजिए। पहला सवाल यह है कि bulandshahr में औरंगजेबी गैंग पर शिकंजा कब? दूसरा सवाल आज का है कि मंदिर पर अटैक, सनातन टारगेट, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा सवाल है मठ मंदिर पर हमला कौन बिगाड़ रहा है यूपी की फिजा? चौथा सवाल, दो हज़ार चौबीस के चुनाव से पहले माहौल खराब करने की क्या एक साजिश हो सकती है? ये ये तमाम वो सवाल हैं जो तमाम मेहमान हमारे साथ जुड़ेंगे उनके सामने मैं रखूंगी। तमाम खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सबसे पहले परिचय करा दूं, उसके बाद चर्चा की शुरुआत करूंगी। आलोक अवस्थी हैं, प्रवक्ता है बीजेपी के, विवेक पांडे हैं, नेता हैं समाजवादी पार्टी से, मोहम्मद अतीक नेता मुस्लिम लीग से, और आगे हमारे साथ साध्वी गीतांबा हिंदू धर्मगुरु भी जुड़ेंगी। बहुत बहुत स्वागत है सर आप लोगों का। और मैं चर्चा की शुरुआत करूं उससे पहले एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, वो ये कि आप स्वतंत्र हैं अपनी बात को यहां पर रखने के लिए। चूंकि यह मामला धर्म से जुड़ा है तो ऐसे किसी भी शब्द या भाषा का इस्तेमाल ना हो कि किसी धर्म को ठेस पहुंचे, वो अपमानित महसूस करे। आलोक अवस्थी जी, सबसे पहले शुरुआत मैं आपसे कर रही हूं। सत्ता में आप है सर, इतने सालों बाद भी उत्तर प्रदेश में इस तरीके की घटनाएं रुकने का नाम नहीं ले रही है, बल्कि बढ़ते चली जा रही हैं। और दो हज़ार उन्नीस से लेकर के आज दो हज़ार तेईस के भीतर कब कब मंदिर को टारगेट किया गया, कितनी मूर्तियां खंडित की गई, कहां साधु तक को नहीं बख्शा गया है, उन पे भी हमले हुए हैं। आखिरकार इसको आप कंट्रोल क्यों नहीं कर पा रहे हैं? एन एस ए लगाने की आप बात करते हैं, कानून इतने सख्त लेकर के आ गए आप, फिर भी इस तरीके की जो मानसिकता है इसको खत्म आप नहीं कर पा रहे हैं। शांति व्यवस्था कैसे स्थापित होगी? दो धर्म लड़ेंगे फिर तो।
देखिए देखिए इसको अभी किसी धार्मिक एंगल को देने की जरूरत नहीं है चैनल को। यह विशुद्ध रूप से एक आपराधिक कृत्य किया गया है। चारों मंदिरों में मूर्तियों की पुनर्स्थापना हो रही है। पुलिस की पांच टीमें लगातार जो है इस समय दबिश दे रही है। शक के आधार पर पांच छह लोगों को हिरासत में भी लिया गया है और मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश की पुलिस सक्षम हाथों में है और वह जल्दी इस बात का पर्दाफाश करेगी। इसमें कोई भी एंगल ढूंढना और किसी भी तरह की अफवाह फैलाना, समाज में विद्वेष फैलाना, सरकार इसके खिलाफ बहुत सख्त कार्रवाई करती है। कालांतर में आपने देखा होगा किस तरीके से हमने दंगाइयों के खिलाफ बहुत सख्त कार्रवाई करी है।
हम्म
उनके घरों तक की कुर्की की गई है, उनके चौराहे चौराहे पोस्टर चिप, चिप, चिपकाए गए थे। तो मुझे लगता है कि इसमें धार्मिक एंगल ना देखना चाहिए, पहले देखना चाहिए कि क्या मामला है। पुलिस को अपनी इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए, पुलिस कर रही है, इसमें मेरे पास जो जानकारी है। और निश्चित रूप से इसमें जिन लोगों ने भी इस समाज में जहर घोलने का काम किया है, लोगों की भावनाएं को भड़काने का काम किया है, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई हम करेंगे।
सर, आप कह रहे हैं कि धार्मिक एंगल इसको मत दीजिए, लेकिन देवी देवताओं की मूर्तियों को खंडित किया जा रहा है, क्या है ये? क्या माने फिर इसको हम? इसके पीछे की क्या मानसिकता हो सकती है?
आ, मुझे लगता है कि जांच कार्रवाई आने दीजिए। अभी एकदम से जो है पुलिस को, पुलिस अपने बाप आपको बयान देगी, पुलिस अपने पक्ष रखेगी सामने आपके।
हम्म हम्म
और मेरा इतना ही कहना है कि उत्तर प्रदेश सरकार किसी भी तरह के अपराधी, किसी भी तरह दंगाई के खिलाफ सख्त कार्रवाई करती रही है। हमने कभी भी जो है इस तरह की छूट किसी को नहीं दी है। यह समाजवादी पार्टी की सरकार नहीं है कि अयोध्या में पंचकोशी परिक्रमा में जो है वो पाबंदी लगा देती है, शंकराचार्य जी को काशी में पिटवा देती है और जो है राम भक्तों में गोली चलवा देती है, और संकट मोचन मंदिर पर जिन आतंकवादियों ने हमला किया था उनके मुकदमे वापस ले लेती है। ये योगी आदित्यनाथ जी की सरकार है। हम गुंडों पे, आतंकवादियों पे और दंगाइयों पे कठोरतम कार्रवाई करते हैं और इसका आपने नतीजा देखा हुआ है।
हम्म
उत्तर प्रदेश के अंदर लॉ एंड ऑर्डर इस समय कंट्रोल पे है, लेकिन जिन लोगों ने भी इस तरह का भेदभाव और जिस तरह का बदमाशी करी है उनके खिलाफ सख्त सख्त कार्रवाई।
पिछली सरकारों ने ऐसा भेदभाव किया था, इस वजह से आज भी इस तरीके की चीजें हो रही हैं। आप ये कहना चाहते हैं विवेक पांडे?